हेलो एवरीवन, एक बार आपका फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आज के मार्केट का प्राइस एक्शन और साथ साथ ये भी देखेंगे कहाँ पे हमारी बेस्ट एंट्री थी छोटे स्टॉप लॉस के साथ, कहाँ पर हम एंट्री ले सकते थे और कहाँ पर एग्जिट कर सकते थे। और साथ ही साथ अगर हम देखें यहाँ पर आज निफ्टी 99 पॉइंट नेगेटिव में क्लोज हुआ है, बैंक निफ्टी 308 पॉइंट नेगेटिव में क्लोज हुआ है और फिर निफ्टी 160 पॉइंट नेगेटिव में क्लोज हुआ है। अगर हम प्राइस एक्शन की बात करें आज के मार्केट की तो ऑलमोस्ट सभी जगह पे सेम प्राइस एक्शन है। अगर आप यहाँ पर देखेंगे निफ्टी के अंदर, ओके, तो मार्केट गैप डाउन ओपन हुआ और उसके बाद कॉन्टीन्यूसली नीचे फिर ऊपर की तरफ रिकवर हो गया। सेम सिनेरियो आपको बैंक निफ्टी में दिखेगा, नीचे आया ऊपर की तरफ रिकवर हो गया, और सेम सिनेरियो आपको फिर निफ्टी के अंदर दिखेगा, नीचे आया ऊपर की तरफ रिकवर हो गया। तो एक इंडेक्स का हम प्राइस एक्शन पूरा प्रॉपर देखेंगे कैंडल टू कैंडल, ओके। तो ये है दोस्तों, यहाँ पर अभी हम रिपीट करेंगे, ये प्राइस एक्शन है आज का निफ्टी का। तो यहाँ पर रिप्ले ऑन कर देते हैं इसका, यस। तो ओके, तो दोस्तों हम देखेंगे अब यहाँ पर कि हम कैसे ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते थे, कौन-कौन से हमारे पास अपॉर्चुनिटी थी बेस्ट ट्रेड की। तो प्ले करेंगे कैंडल, ठीक है। तो ये यस, तो ये देखिए यहाँ पर पहली कैंडल आई। तो दोस्तों यहाँ पर पहली कैंडल अगर आप देखेंगे सीधा गैप डाउन ओपन हुआ था यहाँ पे, ठीक है, सभी जगह पे गैप डाउन ओपन हुआ था। बट आपको ध्यान रखना था ये जो एरिया था दोस्तों ये क्या था, एज अ सपोर्ट जोन था। तो अगर आप रिस्क लेना चाहते थे तो इसके हाई का ऐसे लगा के पुट साइड का ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते थे। बट कंफर्मेशन के लिए क्या करना चाहिए था, वेट करना चाहिए था रीटेस्ट का। और अगर आप हमें Instagram पे फॉलो नहीं कर रहे हैं तो Instagram पे फॉलो कर लीजिए। Instagram पे दोस्तों हमने यहाँ पर अपडेट कर दिया था, मार्केट नीचे आ चुका है, रीटेस्ट का वेट करें, ऊपर जाएगा मार्केट, उसके बाद नीचे जब आएगा तब आप यहाँ पे पुट साइड का ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो लेट्स सी क्या मार्केट ने ऐसा कुछ किया था। ओके, तो आपकी पहली एंट्री हो गई यहाँ पर, ये इसके हाई का ऐसे ला के जो भी रिस्की ट्रेडर है वो एंट्री ले सकते थे। उसके बाद दोस्तों प्ले करेंगे और नेक्स्ट कैंडल देखेंगे कि यहाँ पर रिटेस्ट हुआ, यस। तो अगर आप देखें यहाँ पे तो यहाँ पे ये हमारा मार्केट ने ऊपर की तरफ रिटेस्ट किया, ठीक है। इसके बाद अब हम क्या कर सकते थे, देखिए यहाँ पे भी एंट्री है दोस्तों, ऐसा नहीं है पूरा प्रॉपर नीचे लो टूटेगा उसके बाद एंट्री लेंगे। अगर आप देखें यहाँ पर तो जब यहाँ पे आया मार्केट तब आप फिर से एंट्री ले सकते थे, ठीक है। यहाँ पर भी आपकी एंट्री टू सेकेंड एंट्री यहाँ पर थी, बट एसएल आपका यहाँ पर ही रहता, ठीक है। आप एसएल यहाँ नहीं लगा सकते थे अगर आपने एंट्री यहाँ पर ली है। सेकेंड एंट्री हो गई पुट साइड की, ओके। और दोस्तों आपको ध्यान रखना था कि मार्केट में एक ही साइडवेज रेंज थी, मार्केट इसके नीचे आया है, तो यहाँ पर जो भी कॉल साइड बैठे थे उनको ध्यान रखना था कि यहाँ पे दोस्तों आपको कॉल साइड का ट्रेड कब लेना था, जब ये जो रिजेक्शन का एरिया, ये क्या हमारा as a supply zone work कर रहा है, ठीक है, मार्केट इसके नीचे आ गया है। तो ये दोस्तों जब हमारा सप्लाई जोन है तो कभी भी अगर सप्लाई जोन है मार्केट में तो वेट करें, जब तक सप्लाई जोन के ऊपर रीटेस्ट होकर सस्टेन नहीं होता तब तक आपको कभी भी एंट्री नहीं लेनी चाहिए, ठीक है। इस चीज़ को आप हमेशा ध्यान रखें। चलिए आगे बढ़ेंगे।
और देखेंगे नेक्स्ट कैंडल ने क्या किया। तो नेक्स्ट कैंडल अगर आप देखेंगे दोस्तों तो इसने प्रॉपर एंट्री दी यहाँ पे, इसके नीचे ऑलमोस्ट क्लोज हुआ मार्केट, तो इसके हाई का एसएल लगा के इस ग्रीन कैंडल के, एक मिनट सब कुछ डिलीट करेंगे दोबारा लिखेंगे, यस, तो इसके हाई का एसएल लगा के आपकी इस कैंडल के अकॉर्डिंग दोस्तों एंट्री थी, ठीक है। तो इसको हम थर्ड एंट्री बोल देंगे, ठीक है, एंट्री थर्ड। और टारगेट की बात करें अगर हम यहाँ पर, तो हमारा टारगेट ऑलमोस्ट सभी सभी एंट्री के अकॉर्डिंग हमारा जो टारगेट था दोस्तों वो होना चाहिए था ये गैप, ओके, ये गैप हमारा टारगेट का लेवल होना चाहिए था। तो यहाँ पर आपने एंट्री ली दोस्तों, अब आपको वेट करना था मार्केट यहाँ पे नीचे आने का या फिर एसएल हिट होने का। तो लेट्स सी यहाँ पे क्या हुआ है। तो यहाँ पे दोस्तों देखो, यहाँ पे अगर आपने कॉल साइड का ट्रेड एग्जीक्यूट किया था यहाँ से, तो डेफिनेटली आपको यहाँ निकलना चाहिए था, क्योंकि यहाँ पर क्या था सप्लाई जोन, और जो भी यहाँ पर बैठे थे कि मार्केट अभी ब्रेक करेगा इसके ऊपर, दोस्तों देखो ये एंटिसिपेशन में थे आप, ठीक है। तो आपको हमेशा ध्यान रखना है जब तक कैंडल का पहली कैंडल का ब्रेकआउट ना हो जाए या फिर रीटेस्ट करके मार्केट सस्टेन नहीं हो, तब तक कॉल साइड का ट्रेड नहीं लेना चाहिए। यहाँ पे दोस्तों टोटल पुट साइड की ही एंट्री थी इस वक्त भी। चलिए आगे बढ़ते हैं। यस, तो ठीक है, नेक्स्ट कैंडल ऊपर की तरफ गया मार्केट थोड़ा सा, फिर नीचे आया। यस, तो आप देखिए यहाँ पे ये जो कैंडल है दोस्तों, अगर हम इसकी टाइमिंग देखेंगे तो ये है ग्यारह पैंतालीस, तो मतलब इलेवन फोर्टी फाइव पर अपना यहाँ पे टारगेट क्या हो गया कंप्लीट, ठीक है, टारगेट अचीव हो गया हमारा। यहाँ पे हमें क्या करना था, यहाँ पे एग्जिट करना था, ठीक है। अब हमें क्या करना था यहाँ पे, अब हमें करना था सिंपली एक ट्रेंड लाइन मार्क करनी थी, क्योंकि हमें ऑलमोस्ट आज का प्राइस एक्शन मिल गया था। तो यहाँ पर हम ये ट्रेंड लाइन ऐसे करके मार्क कर सकते थे, ठीक है। तो इस ट्रेंड लाइन को मार्क कर लेंगे और लेट्स सी दोस्तों, अब हमें वेट करना था मार्केट अगर इसके ऊपर सस्टेन होता है इस ट्रेंड लाइन के ऊपर, ठीक है, इस ट्रेंड लाइन के ऊपर अगर सस्टेन होता है तो हम यहाँ पे कॉल साइड का तरफ का ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते थे। तो लेट्स सी दोस्तों, यहाँ पे अपना टारगेट आ गया। मार्केट में अगर आपको पुट साइड जाना था तो पुट साइड के लिए क्या करना था यहाँ पे, क्योंकि ये दोस्तों यहाँ पे गैप फिल हुआ था अपना, तो हमें बेसिकली क्या करना था, जैसे मार्केट क्लोज हुआ है तो यहाँ पे फिर से एक रिटेस्ट होके अगर मार्केट नीचे आता तो हम पुट साइड जाते, ओके, और अगर मार्केट ऊपर इसके इस ट्रेंड लाइन के ऊपर सस्टेन हो जाएगा तो यहाँ पे कॉल साइड का ट्रेड बनेगा। तो लेट्स सी यहाँ पर हमें क्या अपॉर्चुनिटी मिली। तो चलिए देखते हैं आगे मार्केट कैसे मूव करता है, कौन सी कैंडल आती है, ठीक है। नेगेटिव की कैंडल आ गई, ओके, नेगेटिव की कैंडल, यस। तो यहाँ पर दोस्तों आपको कुछ चीज़ सीखनी है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे मार्केट नीचे तो आया, ठीक है, ये देखिए यहाँ पे नीचे तो आया, लेकिन क्लोजिंग इस कैंडल ने ऊपर की तरफ दी है, तो मतलब हमें पुट साइड नहीं जाना था, ठीक है। यहाँ पे हमें क्या करना था, इस कैंडल के नीचे अगर मार्केट सस्टेन हो जाता तो हम यहाँ पे पुट साइड जा सकते थे, अदरवाइज अगर आप देखें जो क्लोजिंग हुई है इस कैंडल की वो कहाँ पर हुई है, इस इंडिसाइसिव कैंडल के ऊपर, तो मतलब हम कॉल साइड का तो ट्रेड एग्जीक्यूट ट्राई कर सकते थे, बट पुट साइड हमें बिल्कुल भी नहीं जाना था यहाँ पे। तो प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग दोस्तों ध्यान रखें, जब भी इंडिसाइसिव कैंडल आती है, जैसे इंडिसाइसिव कैंडल थी तो इसके अगर ऊपर की तरफ इसके हाई के ऊपर मार्केट क्लोज होता है तो कॉल साइड की एंट्री बनेगी, और इसके लो की तरफ मार्केट क्लोज होता है उसके नीचे तो हमारी पुट साइड की एंट्री बनती। तो यहाँ पर क्लोज हुआ था हाई की तरफ तो हम पुट साइड जा सकते थे, तो ये थोड़ी सी रिस्की एंट्री थी यहाँ पे, ठीक है, ये थोड़ा रिस्की थी। सेफ एंट्री कब होगी, जब इस ट्रेंड लाइन के ऊपर मार्केट सस्टेन होगा। तो लेट्स सी मार्केट क्या इसके ऊपर सस्टेन हो पाया है या नहीं, ठीक है, और देखते हैं हमें कब एंट्री मिलेगी। तो ओके, आगे बढ़ेंगे। यस, तो अगर आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पे ये जो कैंडल आई है, ठीक है, हमारा ये कौन, एक मिनट, यहाँ पे हमारा कैंडल था ये ग्रीन वाला, इसके ऊपर अगर आप देखेंगे तो मार्केट क्लोज हो चुका है, ठीक है। अगर हम इस कैंडल को मेन माने, देखिए यहाँ से लो था ये, इसी के अकॉर्डिंग हमने इसको मेन मान लिया, इसके ऊपर कैंडल क्लोज हो गई, तो मतलब कॉल साइड की एंट्री तो दोस्तों हमें यहाँ पे दे रहा था, बट कंडीशन ये है कि आपका एसएल यहाँ पर रहेगा। इस कैंडल के अकॉर्डिंग आप एंट्री नहीं ले सकते, एसएल तो बिल्कुल नहीं लगा सकते, क्योंकि ये क्या है, एक डोजी टाइप की कैंडल है, इनडिसाइसिव कैंडल है दोस्तों यहाँ पे, तो इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे एंट्री नहीं ली जा सकती। एंट्री ली जा सकती इस कैंडल के ऊपर मार्केट क्लोज हुआ है तो एसएल हमारा यहाँ पर रहेगा, इस एसएल के अकॉर्डिंग आप एंट्री यहाँ पर ले सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारी कॉल साइड की एंट्री थी इस पॉइंट पे। अब हम देखेंगे हमारा टारगेट क्या होता। तो दोस्तों हमारा टारगेट क्या रखना चाहिए था हमें, देखिए मैक्सिमम टारगेट तो ये रहता हमारा, ये जो रिजेक्शन का एरिया ये रहता, या फिर यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, फिबोनाची रिट्रेसमेंट लगा सकते हैं ऑलमोस्ट, ठीक है। तो फिबोनाची रिट्रेसमेंट देख लेते हैं ये कहाँ से लगेगा, तो ये लगेगा दोस्तों यहाँ से नहीं लगाना है, ये लगाना है ऑलमोस्ट यहाँ से, ठीक है। और इस फिबोनाची रिट्रेसमेंट के अकॉर्डिंग हमको मार्क कर लेना चाहिए था फिफ्टी परसेंट ऑलमोस्ट, ये फिफ्टी परसेंट हो गया अपना लगभग 18,564 और ये अपना हाई हो गया। देखिए 50% से नीचे भी मार्केट रिवर्स हो सकता है, 38% भी एक लेवल है, तो इसको भी हमें मार्क करके रखना चाहिए था, ये हमारा टारगेट के लेवल रहते, ठीक है। तो चलिए देखते हैं मार्केट ने यहाँ पे इन लेवल्स को अचीव किया है या नहीं। तो क्लिक करेंगे आगे इस पर, यस कंटिन्यू बढ़ रहा है मार्केट, ठीक है। नेगेटिव की candle, green candle, okay, next green candle, okay दोस्तों। तो अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो हमारा 38% का लेवल आ चुका था, तो हमें यहाँ पे क्या कर लेना चाहिए था, अपना ट्रेड से एग्जिट कर लेना चाहिए था। यहाँ पर आपने एंट्री ली और यहाँ पर मार्केट क्लोज हुआ है, ठीक है। तो लगभग दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखें ये लेवल यहाँ पे तो five hundred, eighteen thousand five hundred fifteen के अराउंड का लेवल है ये, और मार्केट क्लोज हुआ है फोर्टी थ्री, तो लगभग दोस्तों 20-25 पॉइंट आपको यहाँ पे मिले और ये लेके आपको यहाँ पर एग्जिट कर देना चाहिए था, और नहीं एग्जिट किया है तो यहाँ पे आपको क्या करना चाहिए दोस्तों, आप होल्ड कर सकते हैं 50% के लेवल के लिए। लेट्स सी मार्केट 50% तक गया या नहीं। आगे और प्ले करेंगे, नेगेटिव की एक बड़ी कैंडल, ओके। तो दोस्तों अगर आप देखेंगे ये तीन बजे की थ्री फिफ्टीन की जो कैंडल आई थी ये यहाँ पे 50% तक पहुँची थी, उसके बाद मार्केट बहुत अच्छा नेगेटिव हुआ। तो आपको क्या करना चाहिए था, आप जब 50% को टच किया दोस्तों तो आप यहाँ पे बुक कर सकते थे और निकल सकते थे, मतलब 50% का भी अपना टारगेट आ चुका था, ठीक है, मार्केट ने दिया है। अब आपने यहाँ पे बुक किया है तो अच्छी बात है, नहीं बुक किया है तो दोस्तों यहाँ पे आपको ये चीज़ समझनी है कि मार्केट यहाँ पे काफ़ी अच्छा नीचे आया है। हमें यहाँ से ये नहीं पता होता है कि मार्केट यहाँ से बुलिश हो जाएगा या फिर दोस्तों यहाँ से क्या होगा, मार्केट नेगेटिव हो जाएगा, नीचे गिरा ऊपर आया और नेगेटिव हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं पता होता है, ठीक है। ये एक जोन होता है जहाँ पे हमें कुछ भी नहीं पता होता है, ठीक है, कंफ्यूजिंग स्टेज होती है ये।
तो यहाँ पे आपको क्या करना चाहिए, सबसे पहले अगर आप कॉल साइड का ट्रेड देख रहे हैं तो आपके लिए सप्लाई जोन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। जब तक मार्केट इसके ऊपर रीटेस्ट होकर सस्टेन नहीं हो जाता तब तक ब्लाइंडली दोस्तों आपको यहाँ पर कभी भी कॉल साइड की तरफ नहीं जाना चाहिए, ठीक है। वेट करना चाहिए ऐसे लेवल्स के ऊपर मार्केट के क्लोजिंग का। तो ये ओवरऑल दोस्तों यहाँ पर आज का प्राइस एक्शन का एनालिसिस था। अगर हम देखें यहाँ पर हमारी एंट्री कहाँ थी, पहली एंट्री पुट साइड की, सेकंड एंट्री पुट साइड की, उसके बाद पुट साइड की कोई एंट्री थी नहीं खास, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों अगर हम कॉल साइड की देखें तो सिर्फ एक ये एंट्री थी यहाँ पर, ये कॉल साइड की एंट्री थी अपनी, सिर्फ एक कॉल साइड की एंट्री थी। तो दो आपको यहाँ पर पुट साइड की एक, सॉरी दो नहीं, पुट साइड की एक एंट्री ये भी थी जब दोस्तों यहाँ पर इसने क्लोजिंग दी थी इस एसएल के साथ। तो यहाँ पे पुट साइड की आज हमें कितनी परफेक्ट एंट्री मिली, तीन एंट्री पुट साइड की मिली और कॉल साइड की मिली सिर्फ एक एंट्री, ठीक है, हमारे एनालिसिस के अकॉर्डिंग। तो दोस्तों कैसी लगी आपको वीडियो, अगर आप कुछ कनेक्ट कर पाएँ, आपने कुछ गलतियाँ की है यहाँ पे तो आप उन मिस्टेक्स को ठीक कर सकते हैं, ठीक है। आज बहुत ज़्यादा पेशेंस का मार्केट था दोस्तों, एग्जैक्टली अगर आप देखेंगे इस लेवल पे काफ़ी यहाँ पर एसएल हिट हुए होंगे लोगों के, ठीक है। तो हमें ध्यान रखना चाहिए, जैसे ये पहली कैंडल आई थी तो इसके ऊपर क्लोजिंग चाहिए। किसी भी कैंडल का हाई और लो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है रिवर्सल के टाइम पे, तो इस चीज़ को आपको हमेशा ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये ओवरऑल एनालिसिस था आज के प्राइस एक्शन का। वी होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम and thank you for watching.